हेलो Children, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ मैथ की Worksheet में Question 15 और 16 और इसके बाद आपकी ये कंप्लीट हो जाएगी Worksheet. तो हम Question 15 पढ़ते हैं, आप भी अपने Question 15 को निकालिए Worksheet में। देखिए इसमें लिखा है अंजू अपनी पेंसिल की लंबाई नापना चाहती है। तो लंबाई किससे नापते हैं? लंबाई नापते हैं, अगर आपके पास स्केल हो तो आप स्केल से नापोगे, है ना, और फीते से भी नापते हैं, ठीक है, जिसमें लंबा फीता होता है जो जिसे इंच टेप बोलते हैं। अब हम लंबाई यहाँ पे सेंटीमीटर में नापेंगे, ठीक है। पहले आप सेंटीमीटर का आपको हम ज्ञान देंगे। सेंटीमीटर क्या होता है ये आपको पता है कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। अब जो स्केल है यहाँ पे देखो, स्केल गौर से देखो, स्केल में ज़ीरो से वन तक, फिर वन से टू, टू से थ्री, थ्री से four, five, six, seven, eight, nine, ten, छोटा स्केल इसमें टेन है, ठीक है। तो इसमें टेन तक के क्या है, एक नंबर दिए हैं, यानी कि जीरो से वन तक एक सेंटीमीटर है, वन से टू दो सेंटीमीटर है, तो इस तरह से ये दस सेंटीमीटर का एक स्केल है। और हमने यहाँ पे बीच में एक क्या लगा रखा है, ये लेंस है, इस लेंस से जो है थोड़ा सा बड़ा दिख रहा है, तो तीन से चार के बीच में बड़ा दिखाने के लिए लेंस लगा है। जैसे पेंसिल रखेंगे आप, पेंसिल को आप जीरो पे रखेंगे और फिर उसके बाद स्केल रख देंगे, ठीक है। स्केल के ऊपर पेंसिल रखेंगे या आप स्केल पेंसिल के ऊपर रखेंगे, नापने का कुछ भी तरीका हो, पेंसिल की जहाँ पर नोक खत्म होगी वहाँ तक आपको नापना है। अब यहाँ पे देखिए एक पूरा आ रहा है, इसमें दो पूरा आ रहा है, तीन पूरा आ रहा है, लेकिन तीन के बाद आपको छोटे छोटे खाने नापने हैं। वो छोटे खाने क्या हैं? वो छोटे खाने हैं मिमी मीटर, यानी कि आप देखो जीरो से एक तक एक सेंटीमीटर है और एक सेंटीमीटर के अंदर आप छोटे छोटे खाने नापेंगे वो है दस, यानी कि एक सेंटीमीटर में दस मिमी मीटर होते हैं। तीन और चार के बीच में थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखा रखा है कि बड़ा करके आप अच्छे से उसे आप देख सकते हैं। तो तीन और चार के बीच में दस क्या है, छोटे छोटे खाने हैं, यानी कि दस खाने का एक मिलीमीटर है, यानी कि एक सेंटीमीटर में दस क्या है, मिलीमीटर है। अब तीन और चार के बीच में आप पेंसिल को देखिए, नापिए, ये पेंसिल जो यहाँ पे थ्री के बाद एक दो तीन चार पाँच छः, छः खाने आ रहे हैं, यानी कि तीन सेंटीमीटर तो पूरा है और छः क्या है, मिमी मीटर। तो मिमी मीटर को लिखने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे पॉइंट लगाते हैं। तीन के बाद आप कुछ और लिखेंगे, चार और तीन के बीच में तो पॉइंट लगाएंगे, थ्री पॉइंट क्या लिखेंगे यहाँ पे सिक्स। तो इसलिए हमने पेंसिल को नापा है, उसको हमने थ्री पॉइंट सिक्स लिखा है। पहला आपका Question हो गया। अब दूसरा Question है कि <clears throat> आपने कहा है पॉइंट सिक्स क्या है, हमने कहा एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं, यानी कि दस मिलीमीटर पेंसिल का दसवां हिस्सा है, उसको एक बटा दस भी लिख सकते हैं। अभी आप पीछे भी आप इस तरह के क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। एक सेंटीमीटर है, उसमें कितने मिलीमीटर है? दस, तो एक सेंटीमीटर में सौ होते हैं, तो यानी कि एक मिलीमीटर उसका कितना हिस्सा है? एक बटा सवा हिस्सा है, ठीक है, एक बटा सवा मीटर का हिस्सा है। और सेंटीमीटर में अगर दस है तो एक मिलीमीटर एक बटा दसवां हिस्सा है, ठीक है, यानी एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर, तो एक मिलीमीटर उसका कितना हिस्सा है? एक बटा दसवां हिस्सा है। अब हम एक बटा दस को कैसे लिख सकते हैं? ऐसे आप लिख सकते हैं एक बटा दस। अब एक, एक बटा दस को कैसे लिखते हैं? इसको हम खोलेंगे तो पॉइंट लगाएंगे, यहाँ पे जीरो लगाएगा पॉइंट वन, तो इसको हम एक बटा दस भी लिख सकते हैं और क्या लिख सकते हैं, इसी को हम पॉइंट वन करके भी लिख सकते हैं। पॉइंट के आगे हम जीरो लगा देंगे। तो ये है एक लिखने का तरीका कि मिलीमीटर को हम कैसे लिखेंगे, एक मिलीमीटर को हम एक बटा दस सेंटीमीटर या पॉइंट वन सेंटीमीटर लिखेंगे, ठीक है। सेंटीमीटर का है ना दसवां हिस्सा, तो सेंटीमीटर लिखेंगे आप। तो एक मिलीमीटर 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 में कितने सेंटीमीटर होंगे? एक मिलीमीटर में एक बटा दस सेंटीमीटर होंगे, या हम कह सकते हैं एक मिलीमीटर में ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होंगे। इसलिए हमने पेंसिल को थ्री पॉइंट सिक्स लिखा है। अब ऐसे कुछ चीज़ों को नापना है। देखिए आपके पास कील है, आप कील नापे, जैसे मैंने कील नापी तो टू पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर की आई है। पेन नापी है, आपके पास पेन, आप उसके ऊपर स्केल रखेंगे, ठीक है। अगर स्केल छोटा है तो फिर वहाँ पे निशान लगा के फिर और आगे नापेंगे, उसको नोट कर लेंगे। तो ऐसे मेरे पास पेन है, मैंने बड़े स्केल से नापा, उससे फिफ्टीन पॉइंट टू आ रहा है सेंटीमीटर। ऐसे शॉर्पनर नापी, वो टू पॉइंट एट आई है। और दस रुपये का नोट अगर आप नापेंगे, दस रुपये का जो पुराना नोट है वो तेरह सेंटीमीटर का है, सेंटीमीटर ऊपर लिख दिया। अब इसके बाद यहाँ पे आकृति दी है आपको बी वाले पार्ट में, देखिए उसमें पट्टियाँ लगी हैं। हम्म। आप टोटल ये ब्लॉक गिनेंगे, ये ब्लॉक कितने हैं? हंड्रेड हैं, यानी कि पूरे ब्लॉक आपके सौ हैं। तो पहला आकृति में कुल कितने खाने हैं? आकृति में कुल सौ खाने हैं। अब कितने खाने छायांकित हैं? तो इसमें जो शेडेड खाने हैं जिसमें काला रंग भरा है उसे आप गिनेंगे, वो कितने आ रहे हैं? दस, ठीक है। ये आगे से लिखेंगे दस, तो ये दस आए तो उसे दस लिखेंगे। अब इस पूरी आकृति का कितना भाग छायांकित है? देखो दस भाग छायांकित है किसका? सौ हिस्से का, तो दस बट्टा सौ लिखेंगे उसको, और इसको हम एक बट्टा दस भी लिख सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक बटा दस को हम फिर वही पॉइंट वन लिख सकते हैं। तो इसका कितना भाग छायांकित है? आप कहोगे इसका one upon ten part shaded है, छायांकित है, या पॉइंट वन पार्ट शेडेड है। आप ही ऐसी आकृति बनाइए और उसके बीस खाने पे खाना की, तो यहाँ पे हमने आकृति बनाई है, देखो ये ये आकृति बनी, उसमें दस की जगह बीस खाने को पीले रंग से भरा है। <clears throat> अब कितना पार्ट इसका शेडेड आएगा? तो ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड आएगा, ठीक है।
कितना पार्ट शेडेड है इसका? शेडेड पार्ट है इसका ट्वेंटी और टोटल का कितना पार्ट शेडेड है कहेंगे तो ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, बीस बट्टा सौ। तो बीस बट्टा सौ को आप कैसे लिख सकते हैं? बीस पंजे सौ यानी कि एक बट्टा पाँच भी लिख सकते हैं। और एक बट्टा पाँच को फिर आप दशमलव में डिवाइड करेंगे तो एक बट्टा पाँच कैसे करेंगे? ये दशमलव लगाएँगे, ज़ीरो लगाएँगे, पाँच दूनी दस, तो कितना आएगा? ये पॉइंट टू आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ आकृति हैं, अच्छा कुछ आकृति नहीं आपको दिए हैं बॉक्स में, उसको लिखना है। जैसे एक बटा दो मीटर में पच्चीस क्या होता है, सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। और पच्चीस सेंटीमीटर तो इसको मिलान करना, सॉरी मिलान करना। जैसे एक बटा दो मीटर में कितना होता है, वन अपॉइंट टू मीटर कितना, तो आपको देखिए वन अपॉइंट टू मीटर कितना होता है, फिफ्टी होता है, हम्म फिफ्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ को ऐसे आप फिफ्टी सेंटीमीटर में इसको मिला मिलाएंगे, पहले ऐसे मिलाएंगे, फिर फिफ्टी सेंटीमीटर कितना होता है, पॉइंट फाइव जीरो मीटर, उसको ऐसे मिलाएंगे। देखो ध्यान से देखिए, एक बटा दस सेंटीमीटर, एक बटा दस मीटर, अच्छा एक बटा दस मीटर कितना होता है, यानी कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, दस लेने हैं हमको, तो इसको दस से मिला देंगे। और ये कितना आएगा, पॉइंट पॉइंट लगाएंगे, फिर कितना लगाएंगे, वन, तो पॉइंट ज़ीरो वन ये मीटर, ठीक है। टू पॉइंट फाइव मीटर कितना होता है, अब देखो टू पॉइंट फाइव मीटर, उसको फिर आप देखो फाइव से डिवाइड कर दो तो फाइव कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा इसमें। तो यानी कि टू पॉइंट फाइव मीटर में फोर्टी सेंटीमीटर होगा ये, और फोर्टी सेंटीमीटर को पॉइंट फोर ज़ीरो लिखेंगे, ठीक है। वन पॉइंट फोर ज़ीरो में कितना सेंटीमीटर होगा, पॉइंट टू फाइव होगा, यानी कि पच्चीस सेंटीमीटर होगा ये, और पॉइंट टू फाइव नीचे है, ऐसे मिलाना है, पहले इस तरह फिर उधर, ध्यान दीजिए कैसे। ऐसे वन पॉइंट फाइव मीटर में कितना होगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर, देखो पॉइंट टू जीरो आएगा तो ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, और इसको हम पॉइंट में लिखेंगे तो पॉइंट टू जीरो मीटर लिखेंगे। ये इस तरह से मिलान करना है। पहले आप इसको निकाल लेंगे, उसमें डिवाइड करके फिर उसको पॉइंट में कन्वर्ट कर देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवनटीन। सेवनटीन में क्या है, कुछ आपको आकृति दी है, इसको देखो एक आकृति को अगर आप बिल्कुल हाफ पार्ट में डिवाइड करेंगे तो उससे अगर दूसरी पार्टी आकृति मतलब उसको डिवाइड करके दूसरी आकृति उसके ऊपर आ जा रही है तो इसे मिरर इमेज कहते हैं। <clears throat> जैसे यहाँ पे ये आकृति है, अगर आपने यहाँ पे इसको काटेंगे ना, इसके ऊपर ही ऐसे इस वाले पार्ट को आप इसके ऊपर रखेंगे तो ये पार्ट क्या होगा, पूरा ये वाला पार्ट मतलब ढक जाएगा, तो इसको मिरर इमेज बोलते हैं। अब यहाँ पे कुछ आकृति दी है, उनको क्या करना है, इस तरह की आकृति को आपको बनाना है कि नीचे दी गई आकृति में बिंदु ऐसे बनाए कि इसको दो पार्ट में बिल्कुल डिवाइड कर, जैसे फर्स्ट में हमने यहाँ पे डिवाइड करना, इसको बिल्कुल बीच से ऐसे डिवाइड करेंगे ताकि इसके ऊपर आएगा तो ऐसी बटरफ्लाई को आप ऐसे डिवाइड करेंगे, रेक्टेंगल कैसा, फ़िश को कैसे डिवाइड करेंगे, फ़िश को ऐसे डिवाइड करेंगे, यानी कि ऊपर पार्ट को नीचे के ऊपर रखेंगे। सिलेंडर को भी हम ऐसे डिवाइड करेंगे, एच को भी हम ऐसे करेंगे वर्टिकल, एक्स को भी, एक्स को कैसे डिवाइड करेंगे, इसके ऊपर आएगा तो एक्स को दोनों तरह से आप ऐसे डिवाइड करेंगे तब भी इसके ऊपर आ जाएगा, ऐसे करेंगे तब भी इसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों करेंगे, और इसको भी आप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों कर सकते हैं डिवाइड, ठीक है। यानी कि एक आकृति से दूसरी आकृति को, एक आकृति के ऊपर रखेंगे तो दूसरी आकृति क्या होगी उसका, वो पहले आकृति की तरह ही लगेगी, ठीक है, यानी कि एक ही दिखाई देगी आपको। ऐसे आसपास छांटना है आपको वस्तु, उसका नाम लिखना और लिखना। जैसे मैंने पत्ता लिखा, देखो पत्ते में भी हो सकता है, आप इसके ऊपर रख देंगे हाफ डिवाइड करके तो ये भी आ सकता है। ऐसे फ़ैन है, इसको भी आप किसी भी तरह से डिवाइड करेंगे, एक के ऊपर रखेंगे तो ये भी शेप बन जाएगा, और फ्लावर भी, ठीक है। पंखा, पत्ता और फूल, ये आकृति है। अच्छा, निम्नलिखित आकृतियों को वन अपॉइंट फोर घुमाएँगे तो कैसे देखेंगे, देखो यहाँ पे तीर है, इसको हमने वन अपॉइंट फोर यानी कि घड़ी की सुई की वन अपॉइंट फोर चौथाई हिस्से में और हाफ में, देखो वन अपॉइंट फोर में कैसे घुमा, ये है जैसे, तो वन अपॉइंट फोर में इतना घुमाएँगे सिर्फ, और हाफ में आप पूरा इतना घुमाएँगे, ठीक है। वन अपॉइंट फोर में इतना घुमाएँगे और हाफ में पूरा इतना घुमाएँगे एक सर्किल का। अच्छा, ये ये शेप लेगा, ऐसे स्माइली ये शेप लेगा, ई का पहले शेप आएगा वन अपॉइंट फोर में, हाफ में पूरा उसका अपोजिट, और वन अपॉइंट फोर में इतना, हाफ में आप देख लीजिए उसका अपोजिट होता है, कहीं भी यहाँ पे है उसका अपोजिट, हाफ में अपोजिट होगा और उसमें वन अपॉइंट फोर में वो वन अपॉइंट फोर घूमेगा, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, या आप कहें घड़ी की सुई का एक चौथाई घूमेगा, ठीक है। तो ये ऐसे ही नीचे आकृति है, इसको भी घुमाओ आप अपने आप से लेनी है आपको अपने आकृति से पी लिया तो वन अपॉइंट फोर में इतना आया और हाफ में इतना आया, हम्म, ऐसी सारी आकृति आपको घुमा के देखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। Okay, bye bye.